ओम नमः शिवार हर हर महादेर भक्तों वेद पुराणों में वर्णी थे कि शिव ही सत्य हैं शिव ही सुन्दर हैं भगवान शिव का न कोई आदी है और न कोई अन्त आपने वेद पुराणों के माध्यम से भगवान शिव की अनेका नेक गाथाईं सुनी होंगी भक्तों परन्तु आज मैं उन्ही जटाधारी गंगाधारी और ओघडनाद शिव भोले की ऐसी कुछ गाथाईं आपको सुनाने जा रहा हूं जिससे आप सबका यह विश्वास और भी द्रिण हो जाएगा के मात्र एक लोटा गंगाजल अरपन करने से प्रसन्न हो जाने वाले सदाशिव जैसा दानवीर और कोई नहीं है तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये शंकर भगवान की जे! आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं भक्त जनों पहली कथा दैते राज भस्मा सुर की सुनाता हूं भस्मा सुर ने अपनी अनन्य भक्ती और हठियोग से शिव भुले नात को पसंद किया और वर्दान में यह वर मांगा कि वो जिसके शीश पर हात धरे वो ततकाल भस्म हो जाए जैसे ही भोले नात में ततास तु कहा वो पापी वर्दान की सक्तिता जानने है तू भग्वान शिव के सिर पर ही हाथ रखने को ततपर होने लगा और उन्हें भस्म करने उनके पीछे पीछे भागा तीनों लोकों के आराध्य भग्वान भोले नात आज स्वयम अपने प्राणों की रक्षा है तू आगे आगे भाग रहे हैं और पीछे पीछे डैत्य भाग रहा हैं आगे क्या हुआ आईए सुन्दे हैं पीछे पीछे भागा पापी आगे शिव जी भाग रहें शिष्टी के हरता देखो आप स्वयम रेत्य उसे काप रहें भागते भागते विष्णू लोक में शिव शंकर देखो आए ये विष्णू प्राणों को बचाओ शिव शंकर ये बत लाए कैसे विष्णू जीने की थी हाँ कैसे विष्णू जीने की थी रक्षा शिव के प्राण की हसुरों को भी जोवर देते ऐसे करुणा निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर बगवान की हसुरों को भी जोवर देते ऐसे विष्णू जीने की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर के आववाहन पर श्री हरी ने योग निध्रा को त्यागा और तत्काल प्रभाव से मोहिनी का रूप धारण किया और असुर के सन्मुक पहुँच गए काम आंध होकर जो ही असुर मोहिनी की ओर लपका तो मोहिनी बने विष्णू जीने कहा कि पहले तुमें मेरे साथ साथ नित्य करना होगा जैसे जैसे मैं नाचती जाओं तुम भी वैसे वैसे मेरे साथ नाचते जाना और मोह वश मोहिनी की ताल पर असुर ता ता थाया कर नाचने लगा जैसे जैसे मोहिनी नाचती भसमा सुर अनुसरन करता जाता और जैसे ही मोहिनी ने नाचते नाचते अपने स्वयम के सिर पर हाथ धरा राक्षस ने भी ऐसा ही कर दिया और भग्वान शिव के वरदान स्वरूप वो तक्काल भसम हो गया इस तरहे मोहिनी रूप में शुरी हरी विष्णु ने शिव शंकर के प्राणों की रक्षा करी जैसे जैसे मोहिनी नाचे असुर भी नाचता जाता था बस मासुर तो मोहिनी की ताल से ताल मिलाता था मोहिनी ने नाचत नाचत अपने सिर पर हात रखा राक्षस ने भी मोहिनी का भक्तों फिर अनुसरन किया भसम हो गया राक्षस पल में हाँ भसन हो गया राक्षस पल में वली चढ़ाई प्राण की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा समाओ शिवशंकर भगवान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं दूसरी कथा का प्रसंग इस प्रकार से है भक्तु एक बार मा पारवती भोले नाथ से शिकायत करते हुए कहती है के लक्ष्मी और ब्रह्मानी तो सुन के बने महलों में रहती है और मैं इस कैलाश परवत पर मुझे भी एक अच्छा सा सोने का बना हुआ महल चाहिए भोले नाथ ने बहुत समझाया परन्तु मा गौरा नहीं मानी भक्तों गौरा की हट के आगे विवश भोले नाथ ने विश्व कर्मा को आदेश दिया कि वो ऐसी एक स्वन की नगरी बनाए जिसका तोड तीनों लोखों में नाव भगवान शिव के आदेश की देरी थी के विश्व कर्मा ने स्वन की ऐसी ही नगरी निर्मित कर दी मा पारवती ने जब उस नगरी को देखा तो अती प्रसन हो गई तीन लोक में सबसे सुंदर ऐसी नगरी बनवाई नगरी देखी गोराने तो मन ही मन वो हरशाई रहे प्रवेश की खातिर कोई पंडित भोले बुलवाओ यज्यहवन और पूजा अर्चन एशिव शंकर करवाओ सबने अनुशंसा की भगतों हाँ सबने अनुशंसा की भगतों फिर रावन के नाम की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दयानिधान की ओ तुमें मैं कथा समाऊं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दयानिधान की ऐसे बया निदाने की आओ आओ तुम्हें मैं कता सुनाओं सभी रिशी मुनियों और देवी देवताओं ने शिव शंकर को यही बताया कि भगवन रावन जैसा प्रकांड पंडित तीनों लोपों में नहीं है अतहे उसी को ग्रह प्रवेश के पूजन पर आमन्फित करना चाहिए ऐसा ही हुआ भगतों रावन को पूजन हेतु बुलवाया गया और रावन ने भी पूरे विधि विधान से ग्रह प्रवेश का उजन अर्चन संपन्न करवाया परन्तु इतनी सुन्दर स्वर्ण से बनी नगरी को देखकर उसके हिर्य में लालच आ गया और उसने भोले नाथ से यही स्वर्ण नगरी दक्षिना स्वरूप मागली दानियों के दानी देवादी देव भूले नाथ ने बिना सोचे विचारे उसे तथास्तु कहकर स्वर्ण से निर्वित नगरी उसके हाथों में सौंपनी हाँ वही स्वन नगरी जो उन्होंने मा गोरा हेतू बनवाई ती एक ही पल में रावण को दक्षिना सरू वो नगरी दान में दे दी इक पल को ना देर लगाई दान में लंका दे डाली आप फकीरी हाल रहे और सबको देते खुश हाली च्वन की नगरी देखो रावण फिर अपने घर ले आया पापी था पर शिवशंकर का भक्त परमगो कहलाया वेद पुराण भी कहते गाथा आओ वेद पुराण भी कहते का था शिवशंकर के दान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हें मैं कथा समाओं शिवशंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं भक्त जनों भोले नात की लीलाओं और कथाओं से तो वेद पुरान पटे पड़े हैं जैसे सागर मंधन के समय विश्पान करना हो और ब्रह्मा जी को वेदों का ज्यान तथा विश्नु जी को महालक्ष्मी प्रदान करना हो ताड का सुर जालंधर जैसे अनेक अनेक असुरों ने भोले नात को प्रसंद कर उनसे अभय वर्दान राप्त किये हैं तो फिर भोले नात, जो असुरों को भी बर देते हैं, क्या आपकी भक्ती से प्रसन नहीं होंगे भक्तों, अवश्य होंगे, कैसे होंगे, आईए आपको बदलाता हूँ इक लोटा गंगा जल संग में दूद दही घीले आना, चंदन तिलक लगा पिंडी पत, पेल पत्र अरपित करना बस इतनी सी भक्ती पर शिफ खोले खुश हैं हो जाते, भक्तों के भंदार वो भोले, अपनी क्रिपा से भर जाते, व्यर्थ जनम नगवाओ भक्तों आई घड़ी गुणगान की, असुरों को भी जोवर देते, ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिब शंकर भगवान की, खसुरों को भी जोवर देते, ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं ओ नमः शिवार हर हर महादेश भगवान शिव का न कोई आदी है और न कोई अंत आपने वेद पुराणों के माध्यम से भगवान शिव की अनेका नेक गाथाएं सुनी होंगी भक्तूं परन्तु आज मैं उन्ही जटाधारी, गंगाधारी और ओघडनाद शिव भोले की ऐसी कुछ गाथाएं आपको सुनाने जा रहा हूं जिससे आप सब का यह विश्वास और भी द्रिण हो जाएगा के मात्र एक लोटा गंगा जल अरपन करने से प्रसन हो जाने वाले सदाशिव जैसा दानवीर और कोई नहीं है तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये शंकर भगवान की जे आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की असुरों को भी जोबर देते ऐसे दया निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं भक्त जनों पहली कथा दैते राज भस्मा सुर की सुनाता हूँ भस्मा सुर ने अपनी अनन्य भक्ती और हठियोग से शिव भोले नाथ को पसंद किया और वर्दान में यह वर मांगा कि वो जिसके शीश पर हाथ धरे वो तकाल भस्म हो जाए जैसे ही भोले नाथ में तथास तु कहा वो पापी वर्दान की सक्टिता जानने है तू भग्वान शिव के सिर पर ही हाथ रखने को ततपर होने लगा और उन्हें भस्म करने उनके पीछे पीछे भागा तीनों लोकों के आराध्य भग्वान भोले नाथ आज स्वयम अपने प्राणों की रक्षा हे तू आगे आगे भाग रहे हैं और पीछे पीछे दैत्य भाग रहा हैं आगे क्या हुआ आईए सुन्ते हैं पीछे पीछे भागा पापी आगे शिव जी भाग रहे श्रिष्टी के हरता देखो आप सोयम रेत्य उसे काप रहे भागते भागते विष्णू लोक में शिव शंकर देखो आए ए विष्णू प्राणों को बचाओ शिव शंकर ये बत लाए कैसे विष्णू जीने की थी हाँ कैसे विष्णू जीने की थी रक्षा शिव के प्राण की हसुरों को भी जोवर देते ऐसे करुना निधान की ऐसे दयान निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर भगवान की हसुरों को भी जोवर देते ऐसे बयान निधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिव शंकर के आववाहन पर श्री हरी ने योग निध्रा को त्यागा और तत्काल प्रभाव से मोहिनी का रूप धारण किया और असुर के सन्मुख पहुँच गए काम आंध होकर जो ही असुर मोहिनी की ओर लपका तो मोहिनी बने विश्णु जी ने कहा कि पहले तुमें मेरे साथ साथ नित्ति करना होगा जैसे जैसे मैं नाचती जाऊं तुम भी वैसे वैसे मेरे साथ नाचते जाना और मोह वश मोहिनी की ताल पर असुर ताता थैया कर नाचने लगा जैसे जैसे मोहिनी नाचती भस्मा सुर अनुसरन करता जाता और जैसे ही मोहिनी ने नाचते नाचते अपने स्वयम के सिर पर हाथ धरा राक्षस ने भी ऐसा ही कर दिया और भग्वान शिव के वर्दान स्वरूप वो तक्काल हस्म हो गया इस तरहे मोहिनी रूप में शुरी हरी विश्णु ने शिव शंकर के प्राणों की लक्षा करी जैसे जैसे मोहिनी नाचे असुर भी नाचता जाता था बस मासुर तो मोहिनी की ताल से ताल मिलाता था मोहिनी ने नाचत नाचत अपने सिर पर हात रखा राक्षस ने भी मोहिनी का भक्तों फिर अनसरन किया भस्न हो गया राक्षस पल में हाँ भस्न हो गया राक्षस पल में वली चड़ाई प्रान की असुरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शिवशंकर भगवान की खसरों को भी जोगर देते ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं दूसरी कथा का प्रसंग इस प्रकार से है भक्तू एक बार मा पारवती भोले नाथ से शिकायत करते हुए कहती है कि लक्ष्मी और ब्रह्मानी तो सुन के बने महलों में रहती है और मैं इस कैलाश परवत पर मुझे भी एक अच्छा सा सोने का बना हुआ महल चाहिए भोले नाथ ने बहुत समझाया परन्तु मा गौरा नहीं मानी भक्तों गौरा की हट के आगे विवश भोले नाथ ने विश्व कर्मा को आदेश दिया कि वो ऐसी एक स्वन की नगरी बनाए जिसका तोड तीनों लोकों में नहीं भगवान शिव के आदेश की देरी थी कि विश्व कर्मा ने स्वन की ऐसी ही नगरी निर्मित कर दी मा पारवती ने जब उस नगरी को देखा तो अती प्रसन हो गई तीन लोक में सबसे सुंदर ऐसी नगरी बनवाई नगरी देखी गोराने तो मन ही मन वो हरशाई रहे प्रवेश की खातिर कोई पंडित भोले बुलवाओ यज्यहवन और पूजा अरचन एशिवशंकर करवाओ सबने अनुशनसा की भगतों हाँ सबने अनुशनसा की भगतों फिर रावण के नाम की हसरों को भी जोवर देते ऐसे दया निधान की तुमे मैं कथा समाओं शिवशंकर बगवाण की असुरों को भी जो बर बेते ऐसे बयाने दाने की आओ तुम्हें मैं कता सुनाओं सभी रिशी मुनियों और देवी देवताओं ने शिवशंकर को यही बताया कि भगवन रावन जैसा प्रकांड पंडित तीनों लोकों में नहीं है अतह उसी को ग्रह प्रवेश के पूजन पर आमन्फित करना चाहिए ऐसा ही हुआ भगटों रावन को पूजन हे तु बुलवाया गया और रावन ने भी पूरे विधिविधान से ग्रह प्रवेश का पूजन अर्चन संपन्न करवाया परन्तु इतनी सुंदर स्वर्ण से बनी नगरी को देखकर उसके हिर्रे में लालच आ गया और उसने भोले नाच से यही स्वर्ण नगरी दक्षिना स्वरूप मांगली दानियों के दानी देवादी देव भोले नाच ने बिना सोचे विचारे उसे तथास्तु कहकर स्वर्ण से निर्वित नगरी उसके हाथों में सौपती हाँ वही स्वण नगरी जो उन्होंने मा गोरा हेतु बनवाई ती एक ही पल में रावण को दक्षिना सरू वो नगरी दान में दे दी टिक पल को ना देर लगाई दान में लंका ते डाली आप फकीरी हाल रहे यों सबको देते खुश हाली स्वर्ण की नगरी देखो रावण फिर अपने घर ले आया पापी था पर शिवशंकर का भक्त परम वो कहलाया वेद पुराण भी कहते गाथा हाँ वेद पुराण भी कहते गाथा शिवशंकर के दान की असरों को भी जोबर देते ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं शिर्शंकर भगवान की असरों को भी जोबर देते ऐसे दयानिधान की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं भक्त जनों भोले नात की लीलाओं और कथाओं से तो वेद पुरान पटे पड़े हैं जैसे सागर मंधन के समय विश्पान करना हो और ब्रह्मा जी को वेदों का ज्यान तथा विश्नु जी को महालक्ष्मी प्रदान करना हो ताड का सुर जालंधर जैसे अनेक अनेक असुरों ने भोले नात को प्रसंद कर उनसे अभय वर्दान राप्त किये हैं तो फिर भोले नाथ, जो असुरों को भी बर देते हैं, क्या आपकी भक्ती से प्रसन नहीं होंगे भक्तों, अवश्य होंगे, कैसे होंगे, आईए आपको बतलाता हूँ इक लोटा गंगा जल संग में दूद दही घीले आना, चंदन तिलक लगा पिंडी पत, पेल पत्र अरपित करना बस इतनी सी भक्ती परश खोले खुश हैं हो जाते, भक्तों के भंडार वो भोले, अपनी क्रिपासे भर जाते, व्यर्थ जनम नगवाओ भक्तों आई घड़ी गुणगान की, असुरों को भी जोवर देते, ऐसे दयानिधान की आउ तुम्हें मैं कथा सुमाओ शिवशंकर भगवान की, असुरों को भी जोवर देते, ऐसे दयानिधान की आउ तुम्हें मैं कथा सुनाओं